दोस्तों नमस्कार, दिस इज़ दीपक हेयर और मैं आज आपको इन्फॉर्मेशन देने आया हूँ। बहुत ही सिंपल इन्फॉर्मेशन रहेगी मेरी तरफ से। बिहार शिक्षक भर्ती जो 2.0 भर्ती आई है हमारी तरफ से, तो हम उसको लेकर जो है आज जानकारी इकट्ठा करेंगे और देखेंगे कि हमारे पास क्या-क्या इन्फॉर्मेशन आ चुकी है, कितनी इन्फॉर्मेशन अभी हमारे पास आनी है और क्या-क्या चीज़ें हैं, कौन-कौन से फैक्टर हैं जो इसको इन्फ्लुएंस करेंगे, इसको प्रभावित करेंगे, राइट। तो दोस्तों एक Notification जारी हुआ है जो मेरे ख्याल से सब लोगों के पास अवेलेबल ही होगा। सिक्स टू एट का जो है वो Notification आ चुका था, जिसमें सब जिला वालों को प्रॉपर तरीके से इन्फॉर्म कर दिया गया है कि किस जिले में कितनी वैकेंसीज आ रही हैं, है ना, और कितनी कितनी क्या चीज़ है। ये आपके सामने Notification दिख रहा है जो कि थोड़ा सा ब्लर आपको दिखेगा तो, बट मेरे ख्याल से आप सब लोगों के पास ये Notification पहले से ही आ चुका होगा, ठीक है। और अगर आप देखेंगे तो ये जिले वाइज जो है, ऑल्दो इसमें बहुत ज़्यादा अपैरेंट नहीं दिख रहा, बहुत साफ नहीं दिख रहा, बट ये जिले वाइज जो है भर्तियां उन्होंने दे दी गई हैं, ठीक है। इस बार मुझे लगता है सरकार जो है बहुत तेजी से काम कर रही है और वो मैं रीजंस भी बताऊंगा, व्हाट आर दी फैक्टर्स जिसके बेसिस पे सरकार को इतना तेजी से काम करना पड़ रहा है। एक लाख सत्तर हजार वैकेंसी हमने पहले देखी है, जिसका कुछ हद तक मुझे लगता है बहुत जल्दी आ, क्या कहते हैं नियुक्ति पत्र बांटे जाने हैं, जो कि गांधी मैदान में बात हो रही थी बांटने की। तो अगर मैं बोलूँगा तो कहीं ना कहीं वो नियुक्ति पत्र बांटे जाएंगे और बहुत ही स्पीड से जो है गवर्नमेंट काम कर रही है। उसके कुछ रीजंस हैं जो अभी हम डिस्कस करने वाले हैं। I will not be taking this video very long, तो आराम से एक शॉर्ट में जल्दी जल्दी इसको खत्म करेंगे। तो ये कुछ जिला वाइज जो है ये सिक्स टू एट जो है वो आपको नोटिफाई कर दिया गया है, राइट। और अगर मैं बात करूं तो देखिए ये कटिंग है जो मुझे मिली, ठीक है। तो इसके अंदर क्या कर रखा है, अब यहाँ पे सब्जेक्ट वाइज जो है वो पद दे रखे हैं। जैसे अगर आप देखेंगे इसमें लिखा भी है कि अंग्रेजी भाषा के सबसे अधिक पद आए हैं। तो यहां पर अगर आप देखेंगे दोस्तों तो यहां पर देखिए, अगर मैं बोलूं सोशल साइंस के 1922, गणित के 2206, विज्ञान के 2320, हिंदी और इंग्लिश के पद जो है वो सबसे ज्यादा आपको देखने को मिल रहे हैं, है ना, 3423 और 6465, है ना, यानी 3465। तो ये आपका ओवरऑल है, ठीक है। नाइन टेंथ की वैकेंसी अगर आप देखेंगे, संस्कृत में भी 1800 पद, उर्दू के 1200 समथिंग है, ठीक है, संगीत के 1068 है, ललित कला 284 है। तो ये तो वो है जो नाइन्थ और टेंथ के पद है, ठीक है ना, नाइन्थ और टेंथ के ये पद निकाले गए। और इलेवन टू ट्वेल्व में भी अगर आप देखेंगे तो यहां पर देखिए भर्ती दे रखी है, भौतिकी में 1919 पद है, रसायन शास्त्र में 1800। तो ये आप अपने आप एक बार चेक कर सकते हैं, ये प्रॉपर अब सारे मेंशन नहीं कर रहा हूं, बट ये देख लीजिए कि कितने सारे पद जो है ये हमारे पास आए हैं। तो ये तो वो है जो न्यूज़पेपर कटिंग है जो आपको कहीं भी दिख गई होगी, और कुछ हद तक ये ऑथेंटिक है, है ना। अगर मैं बोलूँ कुछ हद तक ऑथेंटिक है, एक बार फाइनल जो है गवर्नमेंट की तरफ से भी प्रॉपर एक रिलीज हो जाए वैकेंसी, उसको अभी तक क्यों नहीं किया गया उसके कारण समझेंगे अभी, और क्या-क्या चीजें हम कर सकते हैं वो भी चीजें हम आगे देखेंगे। तो देखिए, सबसे पहला क्वेश्चन जो बनता है वो बनता है बीएसबी 2.0 आ गया है, है ना। फर्स्ट में जो है 1,70,000 आई थी भर्ती हमारी, अब ये बीएसबी बिहार शिक्षक भर्ती 2.0 है। अब जिसके अंदर अगर हम टोटल वैकेंसी की बात करें तो लगभग लगभग जो है वो 70,000 के करीब वैकेंसी जो है उसके प्लस आनी है। 6 टू 8 में प्रॉपर नंबर बता दिए गए हैं 31982 जो है, ठीक है। और अगर मैं नाइन और नाइन टू टेंथ की देखूं तो 18,000 प्लस वैकेंसी निकलेंगी और वही आपको 18,000 प्लस जो है वो आपको 11 टू 12 में नजर आएंगी। हाँ, अगर जो एक, एक लाख सत्तर हजार में से कुछ कमी बच जाती है तो उन वैकेंसी को हो सकता है इनमें ऐड कर दिया जाए, तो ये वैकेंसी और ज्यादा हो सकती है। तो एक जो है Notification, प्रॉपर Notification जो गवर्नमेंट की तरफ से आना है, बस उसका वेट किया जा रहा है। अब देखिए यहां पर कुछ क्वेश्चंस आते हैं कि Notification आएगा कब। तो देखिए एक रीजन है Notification ना आने का, वो सबसे बड़ा रीजन है। एक तो देखिए सबसे बड़ी बात है कि अभी गवर्नमेंट जो है पुरानी भर्तियों को ही क्लियर कर रही है जो उन्होंने की थी, तो उसको ही क्लियर करने में लगी हुई है। उसी के प-, जी चीजें जो हैं वो आ, आपने देखा कि आ, कीज भी आई और प्रॉपर तरीके से सारी चीज हुई, तो वो सारी चीजें क्लियर की जा रही हैं। और अभी जो बिहार एस्टेट था उसका रिजल्ट भी अभी आना है, ठीक है ना। अभी हमने बिहार देखा कि अभी आ, बिहार एस्टेट की आ, चीजें करी जा रही हैं, उसका एक प्रॉपर रिजल्ट रिलीज किया जाएगा और सब है की जो है वो चैलेंज करने को आई है और सब है। तो मुझे लगता है बिहार सुपर टेट का रिजल्ट इस वीक के लास्ट तक आ जाना चाहिए, मतलब मेरे ख्याल से 31 तारीख से पहले पहले वो प्रॉपर क्लियर हो जाना चाहिए। और Notification जो है जहां तक उम्मीद की जा रही है, है ना, अक्टूबर फर्स्ट वीक में, या तो उम्मीद की जा रही है अक्टूबर फर्स्ट वीक में आ जाएगा, नहीं तो फिफ्टींथ अक्टूबर से पहले पहले मुझे लगता है वो Notification आपको नजर आ जाना चाहिए। फिफ्टींथ अक्टूबर से पहले वो Notification आपको आ जाना चाहिए। अब Exam कब होगा, अब हम क्यों कह रहे हैं कि ये इतना जल्दी सब हो जाएगा, उसके पीछे एक वर्ड है जो मैंने यहां पर लिखा है, उसका नाम है इलेक्शन, है ना। आप सबको पता है 2024 में एक बहुत, है ना, ऐतिहासिक घटना, ऐतिहासिक घटना तो मैं नहीं बोलूंगा इसको क्योंकि ये हर 5 साल में होती है। 2024 में जो है वो जनरल इलेक्शन है, है ना, यानी इलेक्शन फॉर एमपीज, ठीक है। तो बिहार गवर्नमेंट बिल्कुल चाहेगी कि वो इस भर्ती के थ्रू, है ना, उस इलेक्शन में प्रॉपर एक फायदा उठाए है ना। और वो उस भर्ती को चाहती है कि वो किसी भी तरह आचार संहिता जो है, आप शायद मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट जानते होंगे, अगर आचार संहिता लग जाती है तो उसके बाद गवर्नमेंट इनफेक्टिव हो जाती है, they are not able to take any decision, और वो नए डिसीजन नहीं ले सकती, ठीक है ना, और कोई भी चीजों को वो इंप्लीमेंट नहीं कर सकती। यानी आचार संहिता लगने के बाद गवर्नमेंट कोई भी पॉलिसीज लागू नहीं कर सकती, ठीक है। तो 2024 में इलेक्शन है, मोस्ट प्रॉब्ली जो इलेक्शन हो जाएंगे वो अप्रैल या मई में हो जाएंगे, उससे ज्यादा नहीं होंगे, ठीक है। और जहां तक आचार संहिता की बात है वो लगभग लगभग जो है फरवरी लास्ट तक लग जाएगी जहां तक। अब लेकिन देखिए ये इसमें थोड़ा सब्जेक्टिव रहता है, है ना, क्योंकि इलेक्शन एक, एक महीना ऊपर नीचे हो सकता है, और कई लोग कह रहे हैं, गवर्नमेंट भी कहती है कई बार कि हो सकता है इलेक्शन पहले हो जाए बाद में हो जाए, वो चीज़ें थोड़ा सब्जेक्टिव रहती है, उसको कोई श्योरिटी नहीं देता। बट ये जो इलेक्शन है एक बहुत बड़ा रोल अदा कर रहा है हमारी भर्ती के अंदर, क्योंकि तभी है हमारी गवर्नमेंट जो, जो अगर मैं बोलूं बिहार गवर्नमेंट चीजों को स्पीड अप कर रही है, वो चाहती है कि 1,70,000 जो भर्ती दी वो तो क्लियर हो ही जाए, और जो उन्होंने नई शिक्षक भर्ती निकाली है उसको भी किसी तरह वो जनवरी तक अगर मैं बोलूं तो रिजल्ट विजल्ट डिक्लेयर करके और नियुक्ति पत्र जो है वो लोगों के हाथ में थमा दे, ताकि जब लोग 2024 में वोट करने जाएं तो वो इन चीजों को ध्यान रखें, है ना। आ, तो अगर मैं बोलूंगा कि इस चीज को ध्यान में रखते हुए बिहार गवर्नमेंट जो है बहुत स्पीड अप काम कर रही है उस चीज को लेके। तो एग्जाम देखो, Notification की उम्मीद मैंने बोला फर्स्ट वीक ऑफ अक्टूबर, अक्टूबर से लेके फिफ्टींथ अक्टूबर तक आ जाएगी। एग्जाम मुझे नहीं लगता दो महीने से ज्यादा वो लगाएंगे, ठीक है ना। तो एग्जाम जो है वो दिसंबर लास्ट तक हो सकता है, ठीक है ना, दिसंबर लास्ट वीक, ठीक है, या फिर जनवरी फर्स्ट वीक के आसपास हो सकता है, ठीक, जनवरी फर्स्ट वीक के आसपास हो सकता है, ये ध्यान रख लीजिएगा। और मैं फिर बोल रहा हूं, ये थोड़ा सा एक चीजों को देखकर एजम्पशन लगाई जाती है कि भाई देखिए क्यों ऐसा होगा, क्योंकि दिसंबर में अगर वो एग्जाम करा लेंगे तो फिर वो जनवरी लास्ट तक रिजल्ट डिक्लेयर करने की पोजीशन में होंगे और एक महीने में वो भर्ती नियुक्ति देने की पोजीशन में होंगे। तो मुझे लगता है कि ये, आ, जो एक ओवरऑल सिनेरियो रहेगा इलेक्शन को माइंड में रखते हुए रहेगा, है ना। तो Notification आप उम्मीद कर सकते हैं, और ये मेरे को लगता है आप लोगों को भी एक अच्छा आइडिया होता है कि Notification पूरी पूरी उम्मीद है कि अक्टूबर के फर्स्ट वीक में जैसे ही बिहार सुपर टेट का रिजल्ट डिक्लेयर होगा, ठीक है ना, उसके बाद ये Notification जारी हो सकता है, और उसके बाद मुझे लगता है बहुत ही जल्दी आपको एग्जाम की डेट भी देखने को मिल सकती है। तो ये एक छोटा सा इंफॉर्मेशन था, और मुझे लगता है कि एक बहुत ही बहुत ही सुनहरा मौका है बिहार के लोगों के लिए इस बार, है ना, एक सरकारी टीचर बनने का, एक गवर्नमेंट टीचर बनने का, और बहुत बहुत एक अच्छी अपॉर्चुनिटी है गाइस। तो आप लगिएगा, जुड़िए रहिएगा, है ना, SuperCoaching के साथ कनेक्ट रहिएगा। एक छोटी सी इंफॉर्मेशन मेरी तरफ से आपको थी। Thank you so much for watching this video. I hope this will clear all your doubts. मेरे हिसाब से ये आपके सारे डाउट्स क्लियर हो गए होंगे। तो लगभग लगभग सत्तर हजार वैकेंसीज प्लस, मैंने बोला पिछली भर्ती भी अगर मिला लेंगे तो फिर थोड़ी ज़्यादा वैकेंसी हो सकती है। तो सिक्स टू एट में इकतीस हज़ार, नाइन टू टेंथ में अट्ठारह हज़ार प्लस, इलेवन टू ट्वेल्थ में एटीन प्लस। और ये मैंने आपको दिखाया था कि कौन-कौन से पद जो है कितने कितने आ रहे हैं, कितने हो सकते हैं, ठीक। तो यही मेरी तरफ से इंफॉर्मेशन थी। My name is Deepak. Okay, thank you so much for coming and giving your valuable time. Bye bye everyone, thank you so much.